Now इस वीडियो में हम देखेंगे कि किस तरह से हम सब रिलेशन की candidate key फाइंड करते हैं। Now सब रिलेशन की candidate key that means क्या कि अगर आप किसी भी टेबल को ब्रेक करते हो मल्टीपल टेबल्स में डेटा रिडंडेंसी को दूर करने के लिए, I mean कि जो भी डेटा रिपीट हो रहा है उसको वो डेटा को हम अलग टेबल में स्टोर करते हैं और उसकी प्राइमरी की को यूज करते हैं। तो ये मैंने डेटा रिडंडेंसी प्रीवियस वीडियोस में एक्सप्लेन कर दिया है। तो उसको निकालने के लिए हम एक पर्टिकुलर टेबल है उसको हम ब्रेक कर देते हैं स्मॉल टेबल में। यानी कि मान लीजिए कि हमारे पास एक रिलेशन है R A B C D और उसको मैंने ब्रेक कर दिया R one B C D. Now अभी बात यह है कि ये रिलेशन जो नया बना है उसमें candidate key क्या होगी। सो, वो candidate key किस तरह से फाइंड करनी है हम देखेंगे। सो, सपोज इस एग्जाम्पल में ये रिलेशन था, इससे ब्रेक किया मैंने, R one B C D मिला मुझे। नाउ यहाँ पे फंक्शनल डिपेंडेंसीज दी हुई है पहले से ही। सो, ये फंक्शनल डिपेंडेंसी पे से ही मुझे इसकी candidate key फाइंड करनी है। सो सेम प्रोसीजर होगी, candidate key किस तरह से फाइंड करेंगे। तो फर्स्ट हम B C D में इंडिविजुअल सिंगल एट्रीब्यूट्स का क्लोजर फाइंड करेंगे। सो, यहाँ पे सिंगल एट्रीब्यूट्स का क्लोजर यानी B plus C plus and D plus. Okay, now यहाँ पे B plus का क्लोजर फाइंड करेंगे तो B पे से हम सिर्फ B को ही डिटरमाइन कर सकते हैं, यहाँ पे और कोई ऐसा एट्रीब्यूट है नहीं। सो, यहाँ पे सिर्फ B मिलेगा। C पे से सिर्फ C and D पे से मुझे मिलेगा D plus D stands to A, तो यहाँ पे D A, तो यहाँ पे D A मिल रहा है, बट मेरी A मुझे कुछ काम का नहीं है because यहाँ पे candidate key के लिए सारे एट्रीब्यूट्स डिटरमाइन होने चाहिए और A यहाँ पे है नहीं और यहाँ पे A आ रहा है। सो सिंगल एट्रीब्यूट्स वाली candidate key इस रिलेशन में नहीं होगी because हमें कोई भी ऐसा एक एट्रीब्यूट नहीं मिल रहा है जो पूरे सारे एट्रीब्यूट्स डिटरमाइन कर सके। Now single attributes हो गए। अब इस एट्रीब्यूट में हम एक्स्ट्रा एट्रीब्यूट्स ऐड करेंगे, जैसे कि B के साथ मैं ऐड करूंगा C, C के साथ D and D के साथ let me give B D plus. Okay, so अभी टू एट्रीब्यूट्स की क्लोजर फाइंड करेंगे तो B C पे से मैं सिर्फ B C इस तरह से डिराइव कर सकता हूं एंड C D पे से मैं C D और D पे से मुझे A मिल रहा है। अगेन यहाँ पे मुझे C D मिल रहा है, A A चाहिए यहाँ पे नहीं चाहिए, मुझे B चाहिए, तो ये काउंट नहीं होगी। ना अगर B D की बात करते हैं तो मुझे B D पे से B और D मिल रहा है, D पे से मुझे मिल रहा है A और A B पे से मुझे मिल रहा है C D. So as you can see कि यहाँ पे B D plus में आप सारे एट्रीब्यूट्स को डिटरमाइन कर सकते हैं, तो ये मेरा होगा candidate key. Now Two attributes में candidate key ये है, ये नहीं है। नाउ अब भी बात करते हैं थ्री एट्रीब्यूट्स में candidate key. Three attributes that means ये बी सी डी को हम देखते हैं तो बी सी एंड डी उसका क्लोजर फाइंड करते हैं। तो now as you can see कि बी सी डी में ऑलरेडी बी डी इंक्लूडेड है। तो जब भी ऐसा कोई आप की बनाते हो जिसमें ऑलरेडी candidate key इंक्लूडेड है, यानी कि ये मिनिमल कैंडिडेट मिनिमल एट्रीब्यूट्स है जिससे हम डिटरमाइन कर सकते हैं, तो ये सी को हम निकाल सकते हैं, तो ये जो होगा वो ऑटोमेटिक यहाँ पे सुपर की बन जाएगा। यहाँ पे हम सी को निकाल के भी सारे एट्रीब्यूट्स को डिटरमाइन कर सकते हैं बी और डी को लेके। सो, यहाँ पे जो भी एक्स्ट्रा एट्रीब्यूट आएगा including the attributes of candidate key, तो ऐसी की को हम बोलेंगे सुपर की, और ये सुपर की है तो ये candidate key नहीं बन सकता है। तो इस क्वेश्चन में हमारे पास एक ही candidate key है, वो है बी डी। सो इसका आंसर बी डी इस तरह से होगा। So my main motto in this video was कि मैं आपको एक्सप्लेन करूं कि सब रिलेशन की candidate key किस तरह से फाइंड करते हैं। इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं होता है, बहुत ही इजी था इसको फाइंड करना, सेम प्रोसीजर फॉलो करनी थी। So thank you so much for watching this video and don't forget to subscribe to our channel.